मुझे बड़ा मसाता है कोई ना कोई बात तेरे कान में पड़ी जाती है अब ये उसी दिन तो अगर नई होता तो मुझे बहुत गालिया पड़ती थी आच्चू बेच्चू मुझे बहुत ज़्यादा परेशन करती आप भी क्या कर रहे हो बातुल भाईया मैं ऐसा भी क्या करता हूँ आप ही तो मुझे हमेशा बचा देते हैं मैं सिर्फ अपने कान खड़े कर आपको सारी खवरे देता हूँ बस देख रहा है बिक्चू बातुल भाईयार फिद से लंब करने को साथ ही करने के लिए है उफ ये दोनों अगर साथ रहे ना बिटा तो हम दोनों इन दोनों को कभी परेशन ने कर पाएंगे इन दोनों को अलग करना है पड़ेगा ठीक कहा को तो पहले इस बड़े कान वाले को भगाते हैं उसके बाद बातुल की अकल्टिकाने लगाते हैं बातुल भाईया मुझे ना बाच्चू बिच्चू की आवाज सुनाई दे रही है उसके बात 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 नहीं है अबी कबर मिली है कि आपके लिए टेलिग्राम आया है आपको शेर जाना पड़ेगा फुटबोल टर्नामेट में आपकी रेफरी बनना पड़ेगा क्लाब सेक्रेटरी आपको ढोन रहा है आप जल्दी दोड़कर आए क्या कह रहे हूँ कुछ भी, मुझे रेफरी नहीं नहीं, मुझे विशवास नहीं हो रहा है ए तुम लोगों ने ठीक से सुना है कि नहीं क्या कहरो लमकर्ण ऐसा एक गोफर आयए और तुम हो की विशवास नहीं कर रहे जा जा जल्दी जा बाबा बच्चू तुम लोगों ने क्या तो लम करण पर उपकार किया है नहीं नहीं मैं तो खामखाई तुम लोगों पर हमेशा संदे करता हूँ ये लो तुम दोनो लोलिपोप खाओ बकसे पर किल क्यों ठोक रहे दोस्त देखते जाओ अब मैं बाटूल को कैसे मजा चाखाता हूँ ये भी कोई कहने की बात है गरूद तुमारे प्लान का कोई जवाब नहीं है सुनो सुनो बाटूल भाईया अरे सुनो तो ये छोटा सा बकसा देख रहे हो ना इसको जरा उठा के दिखाना उठा सकते हो या नहीं जा इसमें कौन सी बड़ी बात है ये लो देखो मैं उठा कर दिखाता हूँ ये क्या हुआ खेशना थोड़ा ज़ादा ही जोर से हो गया ना तुम लोगों को थड़ी तकलीफ देदी थुछ सोचना मत भाई अरे मर गया अरे रास्ते कटो कड़ा समेथ बाटूल भाया ने हम लोगों को उठा के गिरा दिया तुम लोग छोटी छोटी बातों पर मुझसे मज़ा करते हो जाओ कर जाओ इस पेड के साथ इस रसी को अच्छे से बात देता हूँ उसके बाद डग आफ वार में देखना कैसे बाटू भाया को हराता हूँ इस दिवार की छेद में से रसी को निकाल देता हूँ क्या कहते हो बाच्छू गरू गरू तुमारा जवाब नहीं बाटूल भाया मैं आपसे शर्द लगाता हूँ कि इस रसी को खीचने में आप मुझसे नहीं जीत सकते क्यों जूट मूट ये सब कर रहा है अच्छे बचे की तरह रोना ठिक रहोगे जाओ जाओ ए बिच्चू ये बाटूल भाया तुमसे डर गए है इसलिए टगो फोर में तुझसे लड़ना नहीं चाते छोड़ दो ना गुरू माफ कर दो ना बाटूल भाया को माफी नहीं माफी नहीं है बाटूल भाया आप भी आखिरकार हारी पाटी बनी गए भाया बुलाने में शर्मा रही है अब बताताओ रुख देख मैं क्या करता हूँ अरे बापरे मर्यारे अरे बाटूल अरे आए बाटूल भायारे पर बाट्रॉल बया से एक ऑद एक मात का रहे हो, इसके बाद मैं तुम्हें नहीं मान पाऊंगा। तुम चुप रहा हो तो मैं मर रहा हूँ, मेरे सर पर आलो निकल आया है और तुम बखबख कर रहा है। चुब बैट, रुक मेरे दिमाग में एक प्लाना है, अब बाटर को बात देख रहूंगा आरे वाबारे गरू, माथे में आलो के बाद अब तरबूत ना उख जाए धीरे वच धीरे, सबर कफल मीठा होता है अब तयार करूँगा एक फंदा, उसके बात देखना होता है क्या बाटल भाया, यह आकाश में उड़ने वाला यान देख रहे है न यह आपके अलावा किसी पर भी शोभा नहीं देगा इसमें आप जरा बैट कर देखिये न, देखिएगा कितना अच्छा लगेगा आकाश में आप घूम रहे होंगे और प्रित्वी दिखेगा बहुत सुन्दर आप बक्षियों की तरह जहां तहां उड़ रहे होंगे तुमारी उसमें कोई शयतानी तो नहीं है न, तुमारी दिमाग में तो सिर्फ बदमाशी गूमती है नहीं न, बाटल भया, हम लोग बहुत अच्छे लड़के बन गए हमारी कोई बदमाशी नहीं है एक बार चड़की तो देखी, फिर पता चलेगा क्या केते हुजूर, ठीक कहा चलो, ठीक है, मैं चड़कर बैठी जाता हूँ, देखे न लेकिन ध्यान रहे कोई दुरगटना ना गड़ जाए क्या बाटल भया, बलून में उड़ना कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है, फास्त, तुम लोग दिरे दिरे छोटे होते जा रहे हो ये तो रॉंग्टे खड़े करने का मामला है पता लगेगा बाई, पता लगेगा, और थड़ा उपर जाओ, फिर पता लगेगा कि रॉंग्टे खड़े होते हैं या सिकूर जाते हो और उपर जाए बाटल भया, देखेगा, ठान की वज़े से सिकूर जाओगे नई नई बाच्चू अब देर मत कर अब तीर धनुष निकाल और छेद कर दे भेद खोल दे बाटुल बलुन के साथ नीचे गिर पड़ेगा बाटुल को हम रोलर बनाएंगे और कोई चिन्ता नहीं है बाच्चू दोनों तीरों ने लक्ष भेद दिया है अब तो मेलोन भोस बाटुल पूरी तेजी से नीचे आ रहा है अरे इतने उपर से गिरा पर लगा जैसे किसी गद्धे पर से गिरा हूँ ना लांडे दोनों कहा गए डोनना पड़ेगा क्या हुआ उन दोनों ने मेरा आकाश में उड़ने का इतना अच्छा प्रबंध किया था और मैं ठीक से उड़ भी नहीं पाया ना ना मत से ही कोई गलती हुई है अरे बाटल बया इदर है बाटल बया इदर है यह क्या हुआ अरे तुम लोग एसे पिछक केसे गए किसीने रोलर चला दिया लगता है रुको रुको मैं तुम लोगों को हिला देता हूँ हवा गुसेगी तो ठीक हो जाओगे बहुत हो गया बाटल बया आप अब हम पर जादा उपकार करने की कोशिश मत किजिए नई तो अब हम और मरेंगे बिल्कुल बचेंगे नई ठीक है जब मदद ही लेना नई चाहते तो मैं चलता हूँ पकाश में ब्रमण करवाने के लिए तुम लोगों को बहुत सारा प्यार हट अब अच्छा नहीं लगता जितनी बार हम बाटूस भाईया को मज़ा चखाने जाते हैं वह हमें ही मज़ा चखा देते हैं हट जा हट जा बाचू अरे हट रे बाचू अरे बाचू